हेलो फूडीज़, आज मैं आरती आप लोगों के लिए लेके आई हूँ बहुत ही डिलीशियस, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही इजी तरीके से बनने वाले आटे के मालपुए। जी हाँ, ये आटे के मालपुए मैंने बनाए हैं और बहुत ही कम टाइम में और बहुत ही आसानी से ये बन जाते हैं, कोई इसमें दिक्कत भी नहीं आपको आएगी, ठीक है। और गाइज़, अगर आप फर्स्ट टाइम आए हैं मेरे चैनल पे तो फटाफट से मेरे चैनल को subscribe कर लीजिए, सामने रेड कलर का बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर लीजिए। और चलो हम इसको बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है एक कप भर के आटा, ठीक है, जिसमें कम से कम मेरे पास जो मालपुए बनेंगे वो छः से सात मालपुए तो आराम से बन जाएँगे। इसके बाद यहाँ पे मैं ले रही हूँ थोड़ा सा सूजी, ठीक है। सूजी आप मोटा पतला कोई भी ले सकते हो, ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है। और आपने यहाँ पे सूजी थोड़ी सी मुझे लेनी है क्योंकि उससे क्या होगा, जो हमारा मालपुआ बनेगा ना, क्योंकि आटा बहुत सॉफ्ट हो जाएगा तो जो हमारा मालपुआ होगा सूजी डालने से वो थोड़ा सा क्रिस्पी सा हो जाएगा ऊपर से। उसके बाद मैं यहाँ पे थोड़ा सा सौंफ के दाने डाल रही हूँ। और अगर आपके पास सौंफ नहीं है तो आप इसमें इलायची पाउडर डाल सकते हो, अगर दोनों भी नहीं है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप उसको स्किप कर सकते हैं। अब हम यहाँ पे लेंगे दूध। दूध हमने बहुत ज़्यादा गर्म भी नहीं लेना है, बहुत ठंडा भी नहीं लेना है, और एकदम से तो आपने दूध इसमें बिल्कुल भी नहीं डालना है, क्योंकि हो सकता है आपका दूध ग्लास में ज़्यादा हो, आटा कम हो तो वो बहुत पतला हो जाएगा। तो आपने धीरे धीरे करके दूध डालना है और दूध को हमने इतना गर्म करना है कि आप उसमें आराम से अपनी उंगली को डाल सकते हो, ठीक है, ज़्यादा गर्म हमें नहीं चाहिए। तो आपने इसको अच्छे से यहाँ पे मिक्स कर लेना है। और एक बात का आप ध्यान रखिएगा, अगर आपको जो मालपुए हैं वो बिल्कुल पतले बनाने हैं, बहुत ही पतले, ठीक है, तो आपको यहाँ पे बिल्कुल इसको पतला बनाना पड़ेगा घोल को। और अगर आपको थोड़ा सा जो मालपुआ है वो मीडियम में चाहिए, ना पतला ना मोटा, तो फिर आप घोल को भी उसी हिसाब से बनाइएगा। और यहाँ पे मैंने थोड़ी सी चीनी डाल दी है। चीनी आप चाहो तो यहाँ पे ज़्यादा भी डाल सकते हो, लेकिन होता क्या है, मालपुआ को हमने बाद में चाशनी में भी डालना होता है, जैसे कि हम गुजिया वगैरह को डालते हैं, है ना, तो फिर ज़्यादा और ज़्यादा मीठा हो जाएगा, इसलिए हम चीनी यहाँ पे थोड़ा सा कम डालेंगे। तो यहाँ पे मैं मालपुआ बनाना शुरू कर रही हूँ। और जब भी आप मालपुआ को बनाना शुरू करते हैं तो आँच को आपने मीडियम पे रखना है और ऊपर से डालते हुए इस तरीके से डालना है आपने, ठीक है। जैसे आप ऊपर से नीचे को इसको गिराएँगे तो अपने आप ही ये गोलाई में शेप ले लेगा, ये देखिए। और धीरे धीरे इसका जैसे कलर देखिए साइड साइड में चेंज हो रहा है ना, तो हम इसको यहाँ से पलट देंगे। ये देखिए कितना आसान है इसको बनाना, कोई दिक्कत ही नहीं है।
ये देखिए कितना अच्छा इसमें कलर आ चुका है। तो ये हमारा मालपुआ तैयार हो चुका है और अच्छे से हम इसका जो ऑयल है वो निकाल देंगे। ऑयल आप कोई भी यूज़ कर सकते हो और अगर आपके पास घी है तो और भी अच्छी बात है, आप घी में इसको बना सकते हैं। अब यहाँ पे क्या था मेरे पास ना, मैंने होली पे गुजिया बनाई थी, आपने मेरी वीडियो भी देखी होगी, तो वही थोड़ा सा मेरे पास चाशनी बची हुई है क्योंकि मीठा तो मुझे वैसे ही पसंद नहीं है, तो उसी चाशनी में मैं यहाँ पे मालपुओं को डाल देती हूँ। एक दूसरा मालपुआ भी हमारे यहाँ पे तैयार होने वाला है। ये देखिए बन रही ना बिल्कुल परफेक्ट तरीके से। तो बस इसको भी हम ऐसे निकाल देंगे और ये तीसरा मालपुआ बनने जा रहा है हमारा। और गाइज़ ये बहुत ही टेस्टी होते हैं, आप इसको बिना किसी टेंशन के खा सकते हो। बाहर से चीज़ें लाने से बेटर है कि आप इनको घर में बनाओ। घर में हम इसको आसानी से भी बना सकते हैं और हमें पता भी होता है कि हमने कब बनाए हैं, कितने टाइम तक हम इनको रख सकते हैं या खा सकते हैं, है ना। क्योंकि बाहर का हमें नहीं पता होता, उसी तेल में चीज़ें बार बार बनती हैं और पता नहीं कब से वो चीज़ें बन के रहती हैं दुकानों में। तो बेटर is कि आप इन चीज़ों को घर में बना लो, बहुत ही आसान होता है बनाना, कोई दिक्कत नहीं आती है। ये देखिए तो बस ये भी हमारा बन चुका है और एक लास्ट में यहाँ पे और बना रही हूँ। इसमें भी आप देख सकते हैं साइड साइड में कलर आ चुका है और हम इसको चेंज कर देंगे यहाँ से। तो बस ये हमारा एक लास्ट मालपुआ ये भी रेडी हो गया है। तो हम इनको डाल देंगे एक साथ चाशनी में और जो हमने सबसे पहले मालपुआ बनाया था वो सबसे नीचे है, तो उसमें ऑलरेडी लग चुका होगा चाशनी अच्छे से। तो इनको मैं यहाँ से उठा देती हूँ और जो नीचे के मालपुए हैं पहले मैं उनको देख लेती हूँ कि उनका क्या हाल है। तो ये देखिए इतनी चाशनी में मैंने इनको अच्छे से यहाँ पे तैयार कर लिया है। अगर आपको बहुत ज़्यादा शौक़ है मीठा खाने का तो आप यहाँ पे चाशनी को बढ़ा भी सकते हैं। ये देखिए फिर भी चाशनी मेरी बहुत कम थी लेकिन फिर भी इतनी बच गई है। तो बस ये हमारे सारे चाशनी में तैयार हो चुके हैं। और अगर आप इनको और भी ज़्यादा डिलीशियस बनाना चाहते हैं तो आप गार्निशिंग के लिए इसमें मावा डाल सकते हैं या फिर ड्राई फ्रूट्स को डाल सकते हैं। अब क्या है कि मैंने गुजिया बनाए थे, आपने मेरी वीडियो भी देखी होगी, तो उसी में से कुछ मेरे पास मालपुआ बच गया था, सॉरी मेरे पास मावा बच गया था उस दिन का, है ना। तो यहाँ पे उसी मावा को मैं गार्निशिंग के लिए डाल देती हूँ। इससे क्या होगा कि इसका जो टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा हो जाएगा।
तो बस ये ऑलमोस्ट हमारे जो मालपुए हैं वो बन चुके हैं। आप चाहें तो इनको बिना मावा के भी खा सकते हैं, तब भी उतने ही टेस्टी लगेंगे, लेकिन थोड़ा सा एक क्रीमी सा टेस्ट आ जाएगा ना मावा के साथ में। तो अगर आपके पास थोड़ा सा भी है तो इसमें आप ज़रूर इसको यूज़ कीजिएगा। तो बस इस तरीके से आपने बस एक साइड से हल्का सा पलट देना है इसको। और सच बता रही हूँ गाइस, जब आप इसको खाओगे ना तो आपको मज़ा आ जाएगा खा करके। एक बार ज़रूर आप इस तरीके से बनाइएगा। और ये एक और मैंने बना दिया है यहाँ पे। इस तरीके से हम सारे मालपुओं को यहाँ पे मावा डाल करके अंदर और उसको थोड़ा सा फोल्ड कर देंगे। और फिर हम गार्निशिंग के लिए इसके ऊपर से डाल देंगे ड्राई फ्रूट्स। ड्राई फ्रूट्स में आपके पास बादाम है, पिस्ता है, कोई एक भी है तो उसको भी आप ऊपर से डाल सकते हैं या फिर आप स्किप भी कर सकते हैं। तो बस ये हमारा तैयार हो चुका है। तो होप सो गाइस आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, है ना। और अगर अभी तक आपने subscribe नहीं करा है तो फटाफट से subscribe कर लीजिएगा। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye dear, take care.